एक बार एक बच्चे ने अपने पापा से पुचा, पापा मेरी लाइफ की क्या वेल्यू है? तब भी पापा ने कहा, अगर तुम सच में अपनी जिंदकी की कीमत समझना चाते हो, तो मैं तुम्हें एक पत्थर देता हूँ, इस पत्थर को लेकर मार्केट में चले जाना, औ लेकिन कुछ दिर बाद ही, एक बुड़ी ओरत उसके पास आई, और उस पत्थर का प्राइस मुष्णे लगी, वो लड़का एक तम चुप रहा, उसने कुछ नहीं कहा, और अपनी दो उंगलियां खड़ी करती, तब भी वो बुड़ी ओरत बोली, दो सो रुपे, ठीक है, इस पत्थर को मैं तमसे खड़ित लूँगी, वो बच्चा एक तमसे शोक्ट हो गया, कि एक पत्थर के किमाट दो सो रुपे, चुकि पत्थर जंदरी कहीं पर भी मिल जातें, लेकिन उसका प्राइस दो सो रुपे, वो तुरत अपने पापा के पास गया, और बोला, का म्यूजियम में गया, और वहाँ पर एक आदमी की नजर उसके हाथ में रखे पत्थर पर पड़ी, और तभी उसने उस पत्थर का प्राइस पूझा, वो बच्चा एक तम चुप रहा, और उसने अपनी दो उंगलिया खड़ी कर दी, तभी वो आदमी बोला, 20,000 रुपे ठीक है, मैं तुम्हें इस पत्थर के 20,000 रुपे देने को तयार हूँ, यह पत्थर तुम मुझे दे दो, वो लड़का फिर से चोक गया, और जाकर अपने पापा से कहा, पापा म्यूजियम में मुझे एक आदमी मिला था, और इस पत्थर के 20,000 रुपे देने को तयार था तब ये उसके पापा ने कहा अब मैं तुम्हें आखरी जगा पेशने जा रहा हूं और अब तुम्हें जाना है किम्ती पत्थरों की दुकान पर और अगर वहाँ पर भी कोई प्राइस पूछे तो कुछ मत कहिना बस अपनी दो उंगलियां खड़ी गड़तनी वो लड़का चलती से किम्ती पत्थरों की दुकान पर गया और उसने देखा कि एक बुड़ा आदमी था जो काउंटर के पीछे ख़़ा था जैसे ही उस बुड़े इंसान की नजर उस पत्थर पर पड़ी वो एक्टम शोक्ट हो गया वो काउंटर से बहाँ निकला और तुरेंट उस बच्चे के अससे वो पत्थर छुड़ा लिया और बोला ओ माइग कॉड़ इस पत्थर की तलाश में मिन अपनी पुरे सिंदिकी कुजार दी कहां से मिला ये पत्थर और क्या गाई से इसका कितना लोग है तुम इस पत्थर के लिए वो बच्चा तब भी चुप रहा और अपनी दो उंगलियां खड़ी कर दी तब ही वो बुड़ा आदमी बोला कितने दो लाग रुपे ठीक है मैं इसके लिए तुम्हें दो लाग रुपे देने को तयार हूँ प्लीज तुम ये पत्थर मुझे दे दो उस लड़के को अपनी आँखो पर विश्वास नहीं हो रहा था वो चल्दी सबने पापा के पास पहुँचा और बोला पापा वो बुड़ा आदमी इसके लिए दो लाग रुपे देने को तयार है तभी उसके पापा ने कहा क्या तुम आँछ समझे अपनी लाइफ क्यूएल्यू आपकी लाइफ क्यूएल्यू इस बात पर डिपेंड करती है कि आप अपने आपको कहा रखते हैं ये आपको डिसाइड करना है कि आपको 200 रुपे का पत्थर बनना है या फिर 2 लाग रुपे का। जिन्दगी में कई सारे ऐसे लोग होते हैं जो आपसे बहुत प्यार करते हैं। उनके लिए आप सब पुझे हैं। और कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो आपको सिर्फ फ़स्तुग रुपे उप्योग करेंगे उनके लिए आप कुछ भी नहीं हो। ये आप क्यों पर डिपेंड करता है कि आपकी लाइक रेल्यू क्या होगी।